जय हिंद साथियों, फिर से स्वागत है आपका win IAS के यूट्यूब चैनल पर। आज हम साइंस एंड टेक के सिक्स मार्कर को डिस्कस करेंगे। साथियों, ये सिक्स मार्कर जो है ये आठ अगस्त को जो साइंस एंड टेक का पेपर हुआ था उसी का एक्सप्लेनेशन है। तो ध्यान से देखें, कुछ विशेष चीज़ों को मैं बताऊंगा, उन्हें भी आप ध्यान रखें, उनकी प्रैक्टिस करें, जिससे आपके सिक्स मार्कर इंप्रूव होंगे। ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं, ई कचरा प्रबंधन नियम। ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसके लिए सबसे पहले इसका छोटा इंट्रोडक्शन लिखेंगे, उसमें बताएंगे कि ये क्यों लाया गया था। तो ये लाया गया था पर्यावरण अनुकूल प्रभावी प्रबंधन के लिए। सोलह में ये नियम संशोधन के द्वारा लाए गए, जो पहले से नियम थे उन्हीं में संशोधन करके लाए गए थे। नियमों में बदलाव देश में ई कचरा निपटान को सुव्यवस्थित बनाने के लिए और कचरे के पुनर्चक्रण या विघटित करने में काम करने वाली जो इकाइयाँ हैं उन्हें वैधता प्रदान करने के लिए, उन्हें संगठित करने के उद्देश्य से ये नियम लाए गए थे। ठीक है गाइस, इसके बाद इसकी एक एक विशेषताएं बताएंगे, इन नियमों में क्या क्या था। तो ये नियम जो लागू होने वाले थे वो दो हज़ार सत्रह से लागू होने वाले थे, एक अक्टूबर दो हज़ार सत्रह से लागू माने जाएंगे ये सभी नियम। दूसरा बताएंगे कि ई कचरे का जो संग्रहण प्रतिवर्ष होगा, कुल उत्पादन का जो प्रतिवर्ष संग्रहण होगा वो दस फीसदी के प्रतिशत से बढ़ता जाएगा। जैसे दो हज़ार सत्रह में टोटल उत्पादन का टेन परसेंट है तो दो हज़ार अट्ठारह में बीस परसेंट उसका संग्रहण करना। इसी प्रकार से दो हज़ार तेईस तक ये लक्ष्य जो है सेवेंटी परसेंट का कर दिया गया कि दो हज़ार तेईस तक सेवेंटी परसेंट कुल उत्पादन का संग्रहण किया जाएगा। उत्पादों की जो औसत आयु है वो समय समय पर केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा डिसाइड की जाएगी। ठीक है, क्योंकि ये प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड है, ये ही प्रदूषण के बारे में सभी एक शक्ति रखता है और ये कार्य भी करता है, इसलिए नियमों के बारे में निर्णय यह आयोग, ये बोर्ड लेगा। यदि किसी उत्पादक के बिक्री परिचालन के वर्ष उसके उत्पादों के औसत आयु से कम होंगे तो ऐसे नए उत्पादों के लिए ई कचरा संग्रहण के लिए अलग से लक्ष्य निर्धारित किए जाएंगे। मीन्स ये किसी विशेष प्रोडक्ट्स के सेंस में है कि कोई प्रोडक्ट्स अगर उसकी औसत आयु कम है, निर्धारित मानकों से औसत आयु कम है, तो उसके लिए अलग से नियम बनाए जाएंगे। साथ ही एक और जो इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट था वो ये था कि अगर कोई प्रोड्यू कोई कंपनी किसी प्रोडक्ट्स को प्रोडक्शन करती है और सभी प्रोडक्ट्स की जांच प्राइमरी तो सरकार करेगी, पर अगर मानकों से अधिक प्रदूषण किया उस प्रोडक्ट ने तो उसकी जांच का खर्च उस कंपनी को पे करना होगा। ये एक विशेष व्यवस्था है। तो साथियों इस तरह से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखिए, ना कि आप इधर उधर की सामान्य बातें लिखें कि इस इस नियम में संग्रहण किया जाएगा, पुनर्चक्रण किया जाएगा। वही जो रिपीटेड बातें हैं वो ना लिखते हुए इसके मुख्य पॉइंट्स को लिखें, जिससे आपको अधिक मार्क्स मिलेंगे। ठीक है गाइस, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो था artificial intelligence की उपयोगिता। तो सीधे कई लोगों ने सीधे सीधे पॉइंट्स लिख दिए हैं कि क्या क्या उपयोगिता है, परंतु सबसे पहले इसमें यहाँ बताना चाहिए कि artificial intelligence होता क्या है। तो सबसे पहले एक छोटी सी डेफिनेशन लिखेंगे इसकी कि कोई भी मशीन जो खुद पर खुद संचालित हो, खुद या खुद के ऐसी कोई मशीन जो खुद पर खुद द्वारा संचालित हो या फिर एक बार उसे निर्देश दे दिया जाए तो भविष्य में परिस्थितियों के हिसाब से स्वयं कार्य करे, जिसे artificial intelligence कहेंगे। अगर मैं उदाहरण से समझाऊं इसे तो ऐसा कोई कंप्यूटर जिसमें एक बार इस तरह से प्रोग्रामिंग सेट कर दी जाए जो छोटी मोटी अवस्थाओं में स्वयं निर्णय ले ले, तो उसे artificial intelligence artificial intelligence ही कहेंगे। ठीक है, क्लियर है। इसके कुछ एग्जाम्पल देखते हैं कि इसकी कहाँ कहाँ उपयोगिता। वैसे artificial intelligence आजकल जितने भी एडवांस प्रोडक्ट्स आ रहे हैं, चाहे वॉशिंग मशीन हो, फ्रिज हो, एसी हो या सोशल मीडिया हो, सभी जगह पर artificial intelligence का उपयोग हो रहा है। इवन मोबाइल में भी artificial intelligence का ही उपयोग हो रहा है आजकल। ठीक है, तो देखते हैं नैनो रोबोट्स की अगर बात की जाए तो नैनो रोबोट्स में artificial intelligence का ही उपयोग किया जाएगा। ये एक इस तरह से हमारे लिए उपयोग होगा कि जैसे कोई शरीर में कोई बीमारी है या कैंसर जैसी बीमारियों की बात करें तो नैनो रोबोट इतने छोटे होंगे कि वो शरीर में जाके कैंसर सेल को फिनिश कर सकते हैं, और यही एक बहुत बड़ा अचीवमेंट, वरदान भी माना जाएगा। नैनो रोबोट artificial intelligence और nanotechnology को मिल के बनाया जाएगा। ठीक है गाइस, कैंसर जैसी या लाइलाज बीमारियों में नैनो रोबोट्स बहुत उपयोगी हो सकेंगे। सेकंड पॉइंट लिखना है यांत्रिकी या ऑटोमोबाइल उद्योग में। ठीक है, मैकेनिकल सेक्टर में भी इसका बहुत अधिक उपयोग हो रहा है, जैसे कि जो ड्राइवरलेस गाड़ियाँ बनेगी वो artificial intelligence के आधार पर ही बनेगी। एक सोफिया रोबोट की अगर बात करें तो इसकी भी काफ़ी चर्चा हुई थी। ठीक है, चीन में एक न्यूज़ चैनल में रोबोट द्वारा एंकरिंग करना, ये भी एक artificial intelligence का ही एग्जाम्पल है। अंतरिक्ष में अनुसंधान कार्यों में भी ये बहुत उपयोगी होगा, जैसे किसी ग्रह का विश्लेषण करने जाना है, एनालिसिस अध्ययन करने जाना है तो नैनो रोबोट्स या इस तरह artificial intelligence से युक्त रोबोट्स को वहाँ भेजा जाएगा। फेसबुक तथा अन्य सोशल मीडिया साइट्स, कभी-कभी ऐसा होता होगा कि आप कोई प्रोडक्ट सर्च कर रहे थे या कहीं किया, किया होगा तो जब सोशल मीडिया चलाते हैं तो वही प्रोडक्ट्स आपके सामने आने लगते हैं। वो सब भी artificial intelligence का ही एक अप्लाई होता है, जिसके कारण हमें दिखाई देने लगता है। तो ये artificial intelligence क्या होता है और इसकी उपयोगिता इन पॉइंट्स के माध्यम से देखिए। ऐसी कई एग्जाम्पल है, हज़ारों एग्जाम्पल है जहाँ पर artificial intelligence यूज़ हो रहा है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान रखेंगे और इस तरह के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखे जा ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिले। नेक्स्ट आगे देखते हैं, यहाँ पर पूछा गया था GSLV के बारे में, geo satellite geo stationary launch vehicle. ठीक है, तो इसके बारे में जो लिखना था हमें जियो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल के बारे में, तो इसके बारे में सबसे पहले बताएंगे कि GSLV अर्थात भू स्थिर उपग्रह प्रक्षेपण यान, जो चतुर्थ पीढ़ी का सबसे आधुनिक प्रक्षेपण यान है। ठीक है, नेक्स्ट लिखेंगे जो अंतरिक्ष में उपग्रह को प्रक्षेपण के लिए बनाया गया सबसे आधुनिक प्रक्षेपण यान है। संचार उपग्रह जैसे कि इनसेट, जीसेट श्रृंखलाओं को, जैसे दो टन श्रेणी के उपग्रह को आपका जीटीओ या भूतुल्यकाली अंतरण कक्षा में स्थापित करने में सक्षम होते हैं। ठीक है, जियो स्टेशनरी ऑर्बिट जो होता है उसमें स्थापित करने में सक्षम होते हैं। इसकी अगर लेंथ की बात की जाए तो ये 49 मीटर लंबा होता है और तीन चरण में अपना ये पहुंचाता है ऊपर, ठीक है, सैटेलाइट को। तो एक लॉन्च व्हीकल है जो कि उपग्रह को पहुंचाने में मदद करता है। ठीक है, इसकी विशेषताओं को लिखेंगे। ये यान उपग्रह को पृथ्वी की भूस्थिर कक्षा में स्थापित करने में मदद करता है, सबसे मुख्य विशेषता, क्योंकि अभी तक जो हमारे पास लॉन्च व्हीकल थे वो इतने वजन को लेकर इतना ऊंचाई पर ले जाने में सक्षम नहीं थे, तो ये सबसे मुख्य विशेषता इसकी। दो टन से अधिक भार के उपग्रह को पृथ्वी से छत्तीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित करने में सक्षम होता है ये। ये रॉकेट अपना कार्य तीन चरणों में पूरा करता है। यह क्रायोजेनिक इंजन से युक्त होता है। क्रायोजेनिक इंजन साथियों ये हमारे देश की स्वदेशी तकनीक है। पहले हम डिपेंडेंट थे इसके लिए, पर बाद में ये 2011 में हमने सफलतापूर्वक इस तकनीक में सफलता पाई और अभी और रिसर्च चल रहा है जिससे कि हम लोग और ताकतवर GSLV बनाने में सक्षम होंगे। ठीक है, तो ये GSLV में जो क्रायोजेनिक इंजन का उपयोग होता है तीसरे व अंतिम चरण में उसको ऑर्बिट में स्थापित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ठीक है गाइस, देखते हैं हम लोग नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो है वैकल्पिक ऊर्जा संसाधन की वर्तमान स्थिति। साथियों ज़्यादातर लोगों ने इसको सही नहीं समझा है या सही तरीके से लिखा नहीं है, और जब हम कुछ भी लिख के आते हैं तो उसके मार्क्स नहीं मिलते हैं। बहुत सामान्य मार्किंग होती है दो ढाई नंबर, जो कि आपको कभी भी मेंस पास नहीं करा सकते, मेंस को क्लियर नहीं करा सकते। तो जब भी इस तरह की क्वेश्चन पूछे जाए वहाँ पर जब तक हम इंपॉर्टेंट डेटा नहीं लिखेंगे आपको अच्छे मार्क्स नहीं मिलेंगे। तो इसमें साथियों मैंने 2013 वैकल्पिक ऊर्जा संसाधन क्या है, हम चाहे तो ये परिभाषा भी बता सकते हैं कि ऐसे ऊर्जा संसाधन जो नवीनीकृत श्रेणी में आते हैं या जो कि गैर परंपरागत में आते हैं वो वैकल्पिक ऊर्जा संसाधन है। उसके उदाहरण लिख सकते हैं हम, जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, इसके साथ ही भूतापीय ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, ये सब वैकल्पिक ऊर्जा संसाधन ही है ना। ठीक है, तो इसमें अपन सबसे पहले उनकी क्षमताएं बताएंगे कि वर्ष 2013-14 तक हमारी जो क्षमता थी वो थी उनतीस हज़ार के लगभग, तीस हज़ार मेगावाट के आसपास थी। तो 2013-14 के भी डेटा में बताऊंगा और ब्रैकेट में आपको जो लिख रखा है वो अभी वर्तमान की स्थिति बताएंगे, जो 19-20 में हम जितना उत्पादन कर रहे हैं। ठीक है, तो इसमें वर्तमान स्थिति में बताएंगे पवन ऊर्जा जो है हम 13-14 में बीस हज़ार मेगावाट उत्पादन करते थे, वर्तमान में लगभग अड़तीस हज़ार मेगावाट का उत्पादन कर रहे हैं। सौर ऊर्जा में पहले हम इक्कीस सौ मेगावाट उत्पादन कर रहे थे, अभी चौंतीस हज़ार मेगावाट का उत्पादन कर रहे हैं। लघु जल विद्युत ऊर्जा की अगर बात की जाए तो पहले सैंतीस सौ करते थे, अभी पाँच हज़ार के आसपास जल विद्युत का उत्पादन कर रहे हैं। इसी प्रकार बायोगैस को गैस को जनरेशन अपशिष्ट ऊर्जा से 99 मेगावाट की क्षमता स्थापित की है और अभी वर्तमान में लगभग इन तीनों से दस हज़ार मेगावाट का उत्पादन हम लोग कर रहे हैं। तो ये कुछ कुछ प्रमुख वैकल्पिक ऊर्जा संसाधनों के बारे में लिखेंगे। इसके अलावा भी कई वैकल्पिक ऊर्जा संसाधन हैं, उनकी भी हम चर्चा कर सकते हैं। साथ ही बताएंगे कि ये आंकड़े जो हैं ये देश की ज़रूरतों की तुलना में बहुत कम है, लेकिन ये वे सारे संसाधन हैं जहाँ भरपूर संभावनाएं छिपी हुई है।
वैकल्पिक ऊर्जा संसाधन में उत्तर प्रदेश, बिहार और मध्य प्रदेश जैसे बड़े राज्यों का जो हिस्सेदारी है वो आधे से भी कम है, मतलब जितना भी कुल उत्पादन कर रहे हैं उसमें आधे से भी कम है, जबकि इनसे अपेक्षाएं सब सर्वाधिक होती है इन बड़े राज्यों से। भारत में बड़े स्वचालित, अगर भारत में आई ई एक्स की अगर बात की जाए, ये एक संस्था है के अनुसार भारत में 16 ऐसे राज्य हैं जिन्होंने देश में वैकल्पिक ऊर्जा दायित्व में 70% से भी कम योगदान दिया है। तो ये सब एक तरफ हम उत्पादन कितना कर रहे हैं और दूसरी तरफ कौन से राज्य ऐसे हैं जिनसे बहुत अधिक अपेक्षा है और वो बहुत कम उत्पादन कर रहे हैं, वो भी बताना है। तो थोड़ा सा एनालिटिकल हो जाता है। अब बताएंगे कि हमारा लक्ष्य 2022 तक जो है अक्षय ऊर्जा स्रोतों से एक लाख पिचहत्तर हज़ार मेगावाट बिजली बनाने का लक्ष्य है। साथियों, ये जो वैकल्पिक ऊर्जा संसाधन पर काम है ये 2013-14 के बाद तेज़ी से देश में आगे बढ़ा है और हो सकता है अभी कई जगह बहुत बड़े लेवल पर काम चल रहा है, परंतु उससे उत्पादन शुरू नहीं हुआ है। परंतु 22 तक बहुत सारे ऐसे बड़े प्रोजेक्ट शुरू हो जाएंगे जिससे तेज़ी से अक्षय ऊर्जा की क्षमता बढ़ जाएगी देश के अंदर। ठीक है, ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो था हमारा पर्यावरण, यहाँ पर शरण लिखा है, शरण नहीं क्षरण है, पर्यावरण क्षरण। ठीक है, पर्यावरण क्षरण के वर्तमान मुख्य कारण क्या है? तो सबसे पहले एक्सप्लेन करेंगे एक अच्छी सी डेफिनेशन की पर्यावरण क्षरण होता क्या है। तो इसके बारे में बताएंगे कि पर्यावरण क्षरण से तात्पर्य पर्यावरण की उस अवस्था से जब इसके भौतिक घटकों घटकों में निरंतर क्षय होने लगता है, जिससे पर्यावरण क्षरण इस हद तक हो जाता है कि वो उसकी स्वनियंत्रण या स्व पुनरुत्थान की क्षमता बंद हो जाती है। या तो आंतरिक रूप से जैसे हमारी बॉडी भी किसी बीमारी के प्रति प्रति प्रतिरोध करती है, उसी तरह पेड़ पौधे में भी ये क्षमता होती है, ये अवरुद्ध हो जाती है, रुक जाती है, जिससे उसका पुनरुत्थान रुक जाता है और इसे ही पर्यावरण क्षरण कहते हैं। एक परफेक्ट डेफिनेशन लिखेंगे। उसके बाद मैं कुछ आपको पॉइंट्स बता रहा हूँ जो कि अपन को इसके वर्तमान मुख्य कारण है। वनों की अंधाधुंध कटाई, बढ़ता औद्योगिक प्रदूषण, जनसंख्या विस्फोट, नगरीकरण, ग्लोबल वार्मिंग, जलवायु परिवर्तन, आधुनिक खेती, यह सभी वर्तमान के इसके प्रमुख कारण हैं। ठीक है साथियों, अब नेक्स्ट देखेंगे। इन सभी को मैंने एक्सप्लेन नहीं किया है क्योंकि ये इजीली आप लोग इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। आपको इसको हैंडल कैसे करना है वो मैंने आपको मॉडल दिया है यहाँ पर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। तो सभी लोगों ने बहुत सामान्य सी बातें लिखी है, जबकि हमें इस अधिनियम के कुछ इंपॉर्टेंट विशेषताएं बतानी थी। जैसे कि भारत सरकार ने देश में वन्य जीवों की रक्षा करने, उन्हें प्रभावी ढंग से रोकने, रक्षा करने, प्रभावी ढंग से उनके अवैध शिकार को रोकने के लिए तस्करी, वन्य जीवों तथा उससे उत्पन्न अवैध व्यापार को नियंत्रित करने के उद्देश्य से ये अधिनियम लाया गया था 1972 का। इस अधिनियम को जनवरी 2003 में संशोधित किया गया और जो अपराध के तहत जो सजा और जुर्माना था उसे कठोर बनाया गया।
इसके अंतर्गत सूचीबद्ध लुप्त प्राय वनस्पतियों और जीव एवं पर्यावरण की दृष्टि से महत्वपूर्ण संरक्षित क्षेत्रों को सुरक्षा प्रदान करना इसका मुख्य उद्देश्य था। एंडेंजर्ड जो वनस्पति हैं, जो जीव हैं, उन्हें खासकर वनस्पति पर्यावरण के क्षेत्र में था ये, तो जीव और वनस्पति दोनों ही आएंगे और दोनों का संरक्षण सुरक्षा प्रदान करना मुख्य उद्देश्य था। इसमें कुल छह अनुसूचियां हैं जो, जो अलग अलग तरह से वन्य जीवों को सुरक्षा प्रदान करते हैं। अनुसूची एक और दो इसके द्वितीय भाग में वन्य जीव को पूरी सुरक्षा प्रदान करते हैं। इसके तहत अपराधों के लिए कड़ा दंड दिया गया है। ये कानून केवल जंगली जानवरों को ही नहीं बल्कि सूचीबद्ध पक्षी और पौधों का भी संरक्षण करता है। ठीक है, तो इस अधिनियम के तहत वन्य जीवों और वन्य वनस्पतियों दोनों को संरक्षण देने का प्रयास किया गया है। ठीक है गाइस, तो अल्टीमेटली पर्यावरण संरक्षण के लिए अधिनियम लाया गया था। ठीक है, ये सभी पॉइंट्स आपको लिखने थे इसमें। धारणी विकास प्राप्त करने की रणनीतियाँ, ठीक है, तो इसमें ये सभी आठ मिशन आपको ज़रूर लिखने चाहिए। आप लोगों ने चीज़ें लिखी ज़रूर है पर वो बहुत सामान्य सी चीज़ें लिखी है कि अक्षय ऊर्जा की ओर बढ़ रहे हैं, संसाधनों का सही दोहन और इस तरह की चीज़ें, परंतु ये जब मिशन ये लिखेंगे आप तो आपके अच्छे मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, धारणी विकास प्राप्त करने की रणनीति है। तो सबसे पहले धारणी विकास बता देंगे क्या होता है कि धारणी विकास को बढ़ावा देने के लिए भारत में कई कार्यक्रम हैं। धारणी विकास की डेफिनेशन यहाँ नहीं लिखी है, पर आप सभी जानते हैं कि संसाधनों का इस प्रकार उपयोग करना कि वर्तमान पीढ़ी के साथ आगे वाली पीढ़ियों के लिए भी संसाधन बचे रहे। ठीक है, नेक्स्ट इसमें जो है यहाँ पर धारणी विकास की दृष्टि से महत्वपूर्ण जो रणनीतियाँ हैं उसमें सौर मिशन, राष्ट्रीय सौर मिशन, ऊर्जा दक्षता को बढ़ाने के लिए राष्ट्रीय मिशन। ठीक है, ऊर्जा दक्षता मतलब ऊर्जा को कैसे बचाया जाए। तो आजकल आधुनिक ग्रिड्स बनाए जा रहे हैं जहाँ पर ऊर्जा चोरी होती है, जहाँ पर ऊर्जा की क्षय होता है, उन सभी को रोकने के लिए आधुनिक ऐसी चीज़ें यूज़ की जा रही है जिससे ऊर्जा की बचत हो। सौर ऊर्जा मिशन तेज़ी से चल रहा है, जैसे कि मध्य प्रदेश में रीवा सोलर प्लांट, खंडवा वाला प्लांट, राजस्थान, गुजरात आदि जगह पर बड़े प्लांट्स लगाए जा रहे हैं। सतत अधिवास पर राष्ट्रीय अभियान। सतत अधिवास मीन्स जो प्राकृतिक रूप से जैव विविधता है उन्हें बचाने के लिए एक अभियान है, जिसमें कुछ वनस्पतियों और कुछ जीवों को विशेष स्थानों पर उनका संरक्षण बढ़ाया जा सके, इसके लिए राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य को पर विशेष जोर दिया जा रहा है। राष्ट्रीय जल अभियान पर विशेष जोर दिया जा रहा है, कैसे नदियों का पानी शुद्ध हो, कैसे वाटर लेवल बढ़ाया जाए, कैसे इसके लिए एक विशेष जल मंत्रालय भी बना दिया गया है। नेक्स्ट, हिमालयी परितंत्र को बनाए रखने के लिए राष्ट्रीय अभियान, ऐसे ही हरित भारत अभियान है, संपोषणीय कृषि के लिए राष्ट्रीय अभियान है, जलवायु परिवर्तन के लिए रणनीतियाँ है। तो ये सभी मुख्य अभियान है जो धार्मिक विकास के लिए निर्धारित किए गए हैं। इन सभी को आप 15 मार्क्स में भी लिख सकते हैं, परंतु इन सभी अभियानों के बारे में थोड़ा डिटेल करना होगा आपको। ये अभियान कब लाए, इनके मुख्य उद्देश्य क्या है और इनके तहत क्या-क्या कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, ये सभी लिखेंगे तो 15 मार्क्स का आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट लिखेंगे ट्रिप्स। ट्रिप्स क्या है, सबसे पहले बताएंगे कि इसका आप फुल फॉर्म लिख सकते हैं चाहे तो, trade related aspects of international intellectual property rights, ठीक है। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू डब्ल्यू टी ओ द्वारा संचालित अंतर्राष्ट्रीय संधि है ये, जिसमें बौद्धिक संपत्ति के अधिकारों के न्यूनतम मानकों को तय किया गया। अर्थात जो भी डब्ल्यू एच ओ के सदस्य हैं उनके लिए ट्रिप्स एक नियमों का समूह है जिनको उनको पालन करना होता है। 1994 के गेट के आठवें चक्र के अंत में इसे तय किया गया था और इसे सभी देशों के लिए जो सदस्य देश थे उनके लिए पालन अनिवार्य था, ठीक है। इसके तहत किन अधिकारों का, ये ट्रिप्स किन अधिकारों का वर्णन करता है, तो बेसिकली कहीं फाइव और कहीं पर सेवन अधिकारों की बात की गई है, उन सभी अधिकारों के बारे में लिख देंगे। कॉपीराइट्स आपको पता है, कुछ क्षेत्रों में कॉपीराइट दिया जाता है, साहित्य या इस तरह के लिटरेचर वर्क के लिए दिया जाता है। ट्रेडमार्क किसी बिजनेस के प्रोडक्ट्स के लिए दिया जाता है, ठीक है। भौगोलिक संकेत किसी विशेष स्थान के लिए दिया जाता है ये। औद्योगिक design, patent, integrated circuit design, अप्रकाशित सूचनाएं, ट्रेड सीक्रेट, तो ये सभी जो सात हैं या कहीं पर पांच भी लिख सकते हैं हम, ये सभी ट्रिप्स समझौते के तहत ही हैं, ठीक है। इतने में आपके हंड्रेड वर्ड्स कंप्लीट हो जाएंगे। देश की प्रमुख देशज तकनीकें, ठीक है गए, तो देशज तकनीकें क्या होती है उसका एक छोटा सा डेफिनेशन यहाँ पर दे देंगे। देशज तकनीक स्थान विशेष की परंपरागत तकनीकों पर आधारित होते हैं, अतः देशज तकनीक एक स्थानीय ज्ञान पर आधारित व्यवहारिक तकनीक है। यह तकनीक ज्ञान किसी विशेष सभ्यता या समाज की पहचान होती है, ठीक है, छोटी सी डेफिनेशन। इसके बाद यहाँ पर देश की प्रमुख देशज तकनीकें पूछा था, थोड़ा सा क्वेश्चन को ध्यान से देखना था आपको। देश की प्रमुख देशज तकनीकें, तो हम बड़ी बड़ी चीज़ों को बताएंगे, स्थानीय चीज़ों को भी बता सकते हैं, बट यहाँ पर देश की प्रमुख बोला था इसलिए बड़ी चीज़ों के बारे में यहाँ पर उल्लेख कर सकते हैं, और छोटी भी करेंगे, स्थानीय क्षेत्रों जो उपयोगी है स्थान विशेष के लिए वो भी यहाँ पर चल सकता है, ठीक है। मैंने यहाँ पर कुछ प्रमुख देशज तकनीक बताई है, जैसे कि अग्नि, पृथ्वी, आकाश, त्रिशूल मिसाइल डीआरडीओ और एपीजे अब्दुल कलाम के योगदान से जो है बनाई गई थी। इनमें खासकर ये देश देश की तकनीक पर आधारित है, स्वदेशी तकनीक है, इसके बारे में बता सकते हैं आप। टैंकों को नष्ट करने वाली मिसाइल नाग इसी कार्यक्रम का हिस्सा है। जब विदेशी हमें इस तरह की तकनीक नहीं दे रहे थे तो हमारी पूर्व प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी के प्रोत्साहन के बाद नाग को विकसित करने की तरफ आगे बढ़े हम लोग। देशज तकनीक पर आधारित आवाज़ से तेज रफ्तार वाले युद्धक विमान तेजस का निर्माण किया गया। देशज तकनीक से निर्मित विमान वाहक पॉट या फिर आईएनएस विक्रांत का निर्माण किया गया, ठीक है। हाइब्रिड बीजों और रसायनों की बजाय जीरो बजट खेती, जो कि हमारे देश की देशज तकनीक है। इसी के साथ जैविक खेती, इनकी ओर भी बढ़े हम। और एक और चीज़ यहाँ पर जो हम भूल गए थे कि जनजातियों द्वारा सांप के काटने पर सांप के काटने पर जो जहर के लिए इलाज किया जाता है वो भी सक्सेसफुल है। इसमें कई बहुराष्ट्रीय कंपनी, अंतर मल्टीनेशनल कंपनीज ने भी इंटरेस्ट दिखाया था कि वो उनकी साथ मिलकर कोई कोलेब्रेशन कर ले ठीक है, क्योंकि वो सक्सेसफुल था। तो इस तरह की तकनीकें देशज तकनीकें हैं, अपन सभी क्षेत्र में लिख सकते हैं, रक्षा क्षेत्र, अंतरिक्ष, कृषि, चिकित्सा, सभी क्षेत्रों में। ठीक है, नेक्स्ट सुपर कंप्यूटर एवं भारत। तो सुपर कंप्यूटर क्या होता है उसके बारे में लिखेंगे। सुपर कंप्यूटर की क्या विशेषता है, भारत में किस तरीके से उसका विकास क्रम रहा है, वो हमें इसमें लिखना था। तो आधुनिक परिभाषा के अनुसार वे कंप्यूटर जिनकी मेमोरी स्टोरेज बावन मेगावाट से मेगाबाइट से अधिक हो, जिनकी कार्य करने की क्षमता 500 मेगा फ्लॉप्स हो, ठीक है, उन्हें सुपर कंप्यूटर कहा जाता है। सुपर कंप्यूटर सामान सामान्यतः समांतर प्रोसेसिंग या पैरेलल प्रोसेसिंग तकनीक का प्रयोग किया जाता है इसके अंतर्गत। भारत में सुपर कंप्यूटर की बात की जाए तो प्रथम सुपर कंप्यूटर क्रे एक्स था, ठीक है, जिसे कि अमेरिका से आयात किया गया था। उसके बाद N A L National Aeronautics Limited Bangalore ने भारत का सुपर कंप्यूटर बनाया था, फ्लो सॉल्वर विकसित किया था, क्योंकि दूसरी बार जब हम अमेरिका और दूसरे देशों से मांगने गए तो उन्होंने मना कर दिया था, तो देश में ही बनाया गया था। उसके बाद भारत में स्वदेशी जो बहुउद्देशीय प्रथम स्वदेशी बहुउद्देशीय सुपर कंप्यूटर जो परम सीडेक परम ने बनाया था, परम सीरीज के कंप्यूटर आज भी बनते हैं। 1990 में सीडेक पुणे ने विकसित किया था। परम 8000, परम युवा, परम 10000, ये सभी सुपर कंप्यूटर है। ठीक है, इनकी गति 100 गीगा फ्लॉप्स है, फ्लॉप्स है। ठीक है, परम सुपर कंप्यूटर का भारत में व्यापक उपयोग होता है, इसका निर्यात भी किया जाता है। ठीक है, इसके अलावा हम पेस, अनुपम, ये डी आर डी और इनके हैं, इनके बारे में भी लिख सकते हैं। अभी हाल ही में जो अपने सुपर कंप्यूटर प्रत्यूष, इनके बारे में भी हम चर्चा कर सकते हैं। तो वो जब लंबा लिखना हो तो सभी के बारे में लिखना चाहिए। ठीक है गाइस, नेक्स्ट देखते हैं फाइव जी तकनीक की विशेषताओं के बारे में। तो फाइव जी तकनीक जो है ये फिफ्थ जनरेशन के अंतर्गत आता है, पांचवी पीढ़ी की वायरलेस तकनीक है, अल्ट्रा लो लेटेंसी। ठीक है, तो इसमें एक विशेष तकनीक की यूज़ की गई अल्ट्रा लो लेटेंसी, आपके फ़ोन और टावर के बीच सिग्नल की स्पीड को मेंटेन रखने के लिए और multi G B P S data speed में पहुंचाने में ये सक्षम होता है। ठीक है, क्लियर है। तो इसकी एक विशेषता लिख देंगे एक या दो कि किन किन चीज़ों का इसमें उपयोग। इसकी प्रमुख विशेषता की बात करें तो एक जी बी प्रति सेकंड की स्पीड से डेटा को ट्रांसफ़र संभव बनाता है ये। ये टू वे स्ट्रीट की तरह है, अर्थात डेटा को अपलोड और डाउनलोड करने का अलग ट्रैफिक है, जिससे बहुत तेज़ी से, जितना तेज़ी से अपलोड कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं चीज़ें, उतना ही तेज़ी से अपलोड भी कर सकते हैं। टू वे स्ट्रीट की तरह काम करता है। किसी टावर के आसपास अधिक यूज़र होने पर भी हाई स्पीड नेटवर्क ये प्रोवाइड कर सकता है। एक सॉफ्टवेयर आधारित नेटवर्क है जिसे वायरलेस नेटवर्क की स्पीड और कार्यक्षमता को बढ़ाने के लिए डेवलप किया गया है। यह तकनीक उच्च फ्रिक्वेंसी पर काम करती है, जिससे डिजिटल या गैजेट्स की एफिशिएंसी बढ़ती है। ठीक है, तो कुछ ऐसी विशेषता इसके अंतर्गत रहेगी जिससे कि बहुत तेज़ी से इंटरनेट यूज़ कर पाएंगे, फोर जी से कई गुना तेज़ कर पाएंगे। ठीक है गाइस, तो ये सब भी बातें आपने समझी होगी। इसमें कई छोटी छोटी चीज़ें मैंने एक्सप्लेन की है, उन सभी को ध्यान रखें। आंसर्स को इस फॉर्मेट में लिखने की कोशिश करें। आप बहुत सामान्य चीज़ें लिखते हैं आंसर में, जिसके कारण उसके आंसर के मार्क्स भी सामान्य मिलते हैं और जिससे कभी भी आप एक अच्छा स्कोर नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे सब चीज़ें पॉसिबल हो पाएगी आपके ज़्यादा से ज़्यादा राइटिंग प्रैक्टिस से। आपके नोट्स को आप बहुत अच्छे से छोटा छोटा फॉर्मेट में याद कर लें, याद होगा नोट्स तभी आप उसको अच्छे से जल्दी से कम समय में लिख पाएंगे और अच्छे मार्क्स ला पाएंगे। तो इन सभी चीज़ों को आपको ध्यान रखना है और इसी तरह अपनी राइटिंग स्किल को इम्प्रूव करना है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा, इसमें कुछ चीज़ें आपको सीखने को मिली होगी। इसी तरह की चीज़ें सीखने के लिए वीडियो लेक्चर सीरीज से जुड़ते रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you very much.